मौनी अमावस्या पर किए गए इस उपाय से 101% संतान की प्राप्ति हो ही जाती है। अब आपको क्या उपाय करना है, कैसे करना है, सारी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। बहुत ध्यान से इस वीडियो को आपको देखने की जरूरत है। मौनी अमावस्या के दिन अगर आप अपने घर के उत्तर दिशा की तरफ बैठकर भगवान शिव का पूजन करते हैं, भगवान शिव का गाय के दूध से अभिषेक करते हैं और साथ ही साथ 11 अकाव के पत्ते के ऊपर क्लीम बीज मंत्र लिखकर अगर आप भगवान शिव को समर्पित करते हैं तो इस उपाय के करने से निश्चित ही आपको संतान का लाभ हो जाएगा, वह भी 3 महीने के अंदर गर्भधारण हो जाएगा। अब सारी विधि जानने के लिए बहुत ध्यान से इस वीडियो को आखिरी तक देखिए। साथ ही अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो की हम शुरुआत कर देते हैं। बात करते हैं मौनी अमावस्या। जी हाँ, मौनी अमावस्या बहुत ही महत्वपूर्ण पर्व माना जाता है। कहा जाता है कि इस दिन मौन रहकर आप अपने मन की किसी भी कामना को पूरा करने के उद्देश्य से अगर भगवान शिव का पूजन करते हैं तो निश्चित ही आपकी वो कामना पूर्ण होती है, इसमें किसी भी प्रकार का कोई संदेह नहीं है। अब आपको करना क्या है, मौनी अमावस्या के दिन प्रातःकाल सुबह आपको उठना है और उठने के बाद स्नान आदि करके स्वच्छ सफेद वस्त्र धारण करें। सफेद वस्त्र धारण करने के बाद भगवान शिव का आपको पूजन करना है। पूजन करने के बाद दूध से भगवान शिव का अभिषेक करें। भगवान शिव का अभिषेक करें। अभिषेक करने के बाद अकाव के आपको पत्ते लेना है और अकाव के पत्ते लेने के बाद प्रत्येक पत्ते के ऊपर क्लीम बीज मंत्र आपको लिखना है और प्रत्येक पत्ते को पुत्र संतान की कामना के साथ भगवान शिव के सामने समर्पित कर देना है। साथ ही साथ उन पत्तों को समर्पित करने के बाद भगवान का विधिवत तरीके से आपको पूजन करना है, आरती इत्यादि करनी है, भगवान से प्रार्थना करनी है। प्रार्थना करने के बाद पुत्र संतान के लिए आप भगवान से प्रार्थना करें और प्रार्थना करने के बाद उन सातों पत्तों को एक पीले कपड़े में बांधकर भगवान शिव के सामने बैठकर जो महिला अपनी कमर में धारण करती है, निश्चित ही उसे पुत्र रत्न की प्राप्ति हो जाती है। कहा जाता है कि वह स्त्री अगर बांझ भी होगी तो उसे 3 महीनों के अंदर गर्भ में पुत्र संतान जरूर आ जाएगा। तो ये उपाय आप अवश्य कीजिए मौनी अमावस्या के पर्व पर। ऐसे ही वीडियोस और देखना चाहते हैं तो हमसे लगातार जुड़े रहिए। जय महाकाल, हर हर महादेव।